नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। रेलवे एएलपी में आपने यदि फॉर्म अप्लाई कर दिया तब भी ठीक, नहीं अप्लाई किया तो भी देख लीजिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब प्रीवियस वैकेंसी वर्ष 2018 में आई थी उस समय असिस्टेंट लोको पायलट का जो सीबीटी वन एग्ज़ाम हुआ था उसकी कट ऑफ किस आरआरबी की कितनी गई थी। जोन वाइज बताएंगे, बोर्ड वाइज बताएंगे, कौन से रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की स्टेज फर्स्ट सीबीटी की कितनी कट ऑफ गई थी, तो जान लीजिए पूरा। यदि अप्लाई कर दिया तो अपने जोन के हिसाब से टारगेट सेट कर लीजिए, और अप्लाई नहीं किया तो अभी डिसाइड कर लीजिए कि कौन से जोन में अप्लाई करें, कंपेरेटिवली कहाँ आपका मेरिट जो है वो तुलनात्मक रूप से कम था। पूरी डिटेल से बात करेंगे, एक एक करके सारे पॉइंट आपके सामने रखेंगे। उम्मीद है कुछ हेल्प या सपोर्ट यहाँ से आपको ज़रूर मिलेगी। वैसे तो देखो प्रीवियस कट ऑफ का अगली भर्ती से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं होता है, क्योंकि हर बार कट ऑफ डिपेंड करती है तीन बातों पर। पहला कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा था, दूसरा नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी, और तीसरा पढ़ाई करने वाले या एग्ज़ाम देने वाले बच्चे कैसे थे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो आरआरबी है वो है मुजफ्फरपुर, ठीक है, बिहार में है मुजफ्फरपुर, और इसकी वैकें सीबीटी की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये रहा normalised cut off marks of first stage CBT for short listing for stage second CBT, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन के बाद के ये नंबर है जो हम आपको बताने जा रहे हैं, यानी नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितना कितना नंबर यहाँ पर हुआ था, नॉर्मलाइजेशन से कितना फ़र्क पड़ा और वो चीज़ें नहीं है। और ये जो नंबर आपको बताए जा रहे हैं ये आपके सीबीटी एग्जाम के पेपर में से बताए जा रहे हैं। आपके पेपर में टोटल 75 क्वेश्चन आएंगे और 75 नंबर के रहेंगे, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है वो ध्यान रखिएगा। और अनरिजर्व कैटेगरी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को 40% पास होने के लिए चाहिए, यानी ये केवल क्वालिफाई करना होता है, सो उसी हिसाब से टारगेट सेट कीजिएगा। मैं बताऊंगा आपको कि क्या सावधानी भी इस स्टेज वन में आपको रखनी है। तो देखो assistant loco pilot, assistant loco pilot यानी एएलपी दोनों, कौन से, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, दोनों की हम एक साथ ही बता रहे हैं। एएलपी इलेक्ट्रिकल की मेरिट अलग से बनती है, एएलपी मैकेनिकल की अलग से बनती है, ठीक है। आइए सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी की मेरिट कितनी रही थी। आप देख रहे हैं 40.00907, तो ये है पिचहत्तर में से नंबर, यानी पिचहत्तर में से आपके नंबर की बात की जाए तो इतने आते हैं। अगर इसको हम मार्क्स में कन्वर्ट करें, सॉरी परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो आपका 40 ले लेते हैं हम राउंड फिगर में और इसमें भाग देंगे 0.75 का, तो ये लगभग आपका 53.33% बन रहा है। यानी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अगर आपको फाइट करना है तो लास्ट टाइम आपकी 54% मेरिट थी। इस बार के लिए आप इसे थोड़ा सा इंक्रीज यानी बढ़ा हुआ मानिएगा, क्योंकि पटना और मुजफ्फरपुर दोनों बिहार से हैं और बिहार में बच्चे पढ़ते बहुत है भाई, रेलवे की तैयारी के लिए तो विशेष तौर से वो पीछे पड़े रहते हैं। तो इस मेरिट को इस बार बढ़ा लीजिएगा और कम से कम भी ज़्यादा नहीं तो 3 से 4% इसको ज़रूर बढ़ा लीजिएगा, यानी 57-58% इस बार मानकर चलिए कि जा सकती है, क्योंकि सीटों की संख्या भी तो कम है ना। और वहीं अगर मैकेनिकल की बात करूं तो उसकी भी लगभग फोर्टी परसेंट, फोर्टी नंबर ही थी, यानी 53.33% दोनों की हम कह सकते हैं। अगर ऐसी कैटेगरी की मैं बात करूं तो 30-30 नंबर के आसपास और दोनों की लगभग सेम थी। तो अगर हम इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो ये आपका जो 30 नंबर मेरिट रहा ये बन रहा है 40%, यानी 40% मेरिट एससी की गई थी मुजफ्फरपुर में प्रीवियस। 25 नंबर एसटी का है, ठीक है, तो ये तो नॉर्मल सिंपल सा है, हर बच्चा ले आएगा इसे, 33% है, ठीक है। अगर बात करें मुजफ्फरपुर में ओबीसी की मेरिट का तो वो भी 30 नंबर है, तो 30 नंबर वाले का हमने अभी देखा 40% आया था, यानी 40% जो है यहाँ पर मेरिट रही थी, ठीक है। लगभग मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की मेरिट सेम ही थी, दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, पॉइंटों का डिफरेंस था, ठीक है ना। तो यदि आपने मुजफ्फरपुर से अप्लाई किया है तो भाई ये है आपकी कैटेगरी का। ईडब्ल्यूएस पिछली बार था नहीं, तो इस बार आपको ईडब्ल्यूएस का अलग क्राइटेरिया जो है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी नीचे टेक्नीशियंस की दी हुई है तो वो कोई अभी फ़िलहाल के लिए तो ज़रूरी नहीं है। एनईसी का मतलब है not eligible candidate. Not eligible इसलिए था कि जितने भी क्वालिफाई किए वो सारे के सारे 15 गुना में चले गए ऊपर, राइट। सीबीटी 2 के लिए 15 गुना बच्चे सेलेक्ट किए जाएंगे, ठीक है ना। हाँ, बाद में उनको नीचे टेक्नीशियन में शिफ्ट कर दिया जाता है, राइट। आइए अगला जो हमारा आरआरबी है वो है गुवाहाटी। गुवाहाटी में देखो असिस्टेंट लोको पायलट के लिए क्या क्राइटेरिया रहा होगा, कितनी मेरिट गई होगी, तो ये है हमारे पास यहाँ पर एक ही। देखो गुवाहाटी में इलेक्ट्रिकल की सीट नहीं थी, assistant loco pilot only mechanical है यहाँ पर, ठीक है। गुवाहाटी में जितने भी है मैकेनिकल वाले ओनली ऑन मैकेनिकल वाले थे। और ये देखो 40.91, यानी हम इसे 41 नंबर बोल दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
अगर थोड़ा सा हायर साइड लेकर चले तो ही ज़्यादा सही रहेगा। 54.66 है, यानी राउंड फिगर में 55% मेरिट मानकर चलें आप। 55% मेरिट गया था गुवाहाटी एएलपी का प्रीवियस, ठीक है। 30 नंबर एससी का, ठीक है, और इसको अगर जोड़ते हैं तो वही 40%, एसटी का वही 25 नंबर, यानी 33% के आसपास मेरिट गया था। वहीं अगर बात करें ओबीसी का, तो ओबीसी का यहाँ पर 33 था, तो 33 को भी आप कर दीजिए 0.75 से 44% बन रहा है, राइट। जितनी भी कट ऑफ आप देख रहे हैं इसमें आप प्रीवियस वाले से 3 से 4% एक्स्ट्रा जोड़ लीजिएगा, जो इस बार मेरिट आपकी रह सकती है। वैसे तो देखो CBT 1 आपको ओनली क्वालिफाई करना है, तो इस चीज़ का ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि CBT 1 में कितने नंबर लाते हैं। हाँ, वो एक अलग क्राइटेरिया जनरेट हो जाता है कि जब टाई अप हो जाता है, डेट ऑफ बर्थ सेम आ जाती है, CBT 2 के पार्ट बी में नंबर सेम आ जाते हैं, तब कहीं जाकर ये CBT 1 को टाई अप के लिए यूज किया जाएगा, बाकी कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। सो इसमें क्या होता है देखो मैं बताऊँ, 40% जो है ना वो हर बच्चे के लिए होता है, यानी अनरिजर्व कैटेगरी के हिसाब से अगर अपन बात करें, ठीक है। और अगर 75 के 40 क्वेश्चंस की बात करें 40% की, तो वो बनते हैं 30 क्वेश्चन, ठीक है। 75 में से आपको 30 क्वेश्चन सही करने हैं। अब देखो अगर आप एग्जाम अटेंड करने के लिए बैठ गए और पहले राउंड में आपको ये लगे कि मैंने 50 से 55 के बीच अटेंड कर लिए, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है 1/3 की, तो आप अगर अटेंड करेंगे तो सोच समझ कर ही अटेंड करेंगे। आपको लग रहा है कि मैंने 50 से प्लस प्लस अटेंड कर लिए हैं यहाँ पर, समझिएगा मेरी बात को ध्यान से, तो क्वालिफिकेशन के हिसाब से आपको अब थोड़ी सी सावधानी बरतनी है, समझ रहे हैं ना आप। ऐसा नहीं है कि क्वालिफाई हो गया तो हर बच्चा ही फिर CBT 2 के लिए बुलाया जाएगा, उसमें मेरिट का इशू तो रहेगा, है ना भाई। ऐसा नहीं है कि हर बच्चे ने 30 क्वेश्चन सही कर दिए तो बस ठीक है फिर सबको बुलाएंगे, उसमें भी मेरिट देखी जाएगी कि ज़्यादा नंबर किसके आते हैं। तो 50 प्लस अगर करो तो उसके बाद में रिस्क कम से कम लेनी है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग जब होती है ना तो फिर वो ज़्यादा नंबर आपके जो पॉजिटिव होते हैं उसकी अपेक्षा नीचे की तरफ ले आते हैं। हमेशा बोलता आया हूँ नेगेटिव मार्किंग है तो एक्स्ट्रा एफर्ट ना करें, जिस चीज़ पर आपकी पूरी कमांड है ना फिर उसी पे ही होल्डिंग रखें। आपको लगे पहले राउंड में कि मेरे तो 50 से ऊपर लगभग मैंने कर दिए हैं, तो फिर अब आगे आपको कदम जो है वो फूंक फूंक कर रखना है, यानी 100% श्योर हो तभी आगे के क्वेश्चन में रिस्क लेनी है। देखो अगला सवाल क्या है, सवाल क्या सॉरी आरआरबी कौन सा है, अहमदाबाद है, ठीक है, गुजरात अहमदाबाद बोर्ड लगेगा इसमें। तो यहाँ पर असिस्टेंट लोको पायलट ALP का मैकेनिकल ब्रांच था अकेला ही, और मैकेनिकल में यहाँ पर देखो भाई साहब मेरिट जो गई है अनरिजर्व की 43.44, है, सॉरी फोर सिक्स है तो फोर सेवन ही बना देते हैं अपन इसको, और अगर इसको डिवाइड करते हैं तो 58% गई है। देखिए अहमदाबाद की बता रहा हूँ मैं आपको, है ना। इसके बाद में अगर हम एससी की बात करें तो 32 नंबर, चलो अब नंबर के हिसाब से ही चलते हैं, परसेंटेज में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। 32 नंबर पिचहत्तर में से जो बच्चे लेकर आए थे एससी में वो सेलेक्ट हो गए थे। एसटी में लगभग 29 क्वेश्चन सही करने वाला बच्चा यानी 29 नंबर लेकर आने वाले बच्चे का सिलेक्शन हो गया था। वहीं ओबीसी में 35 यानी छत्तीस कर लीजिए राउंड फिगर में अगर करना है तो 36 नंबर जिस बच्चे के आए थे स्कोर में वो अहमदाबाद क्वालिफाई कर गया था स्टेज सेकंड के लिए, ठीक है। ये सारे के सारे हम स्टेज सेकंड के लिए जो क्वालिफिकेशन है उसके लिए बात कर रहे हैं जो क्वालिफाई हुए थे। हर एक बोर्ड की बात करेंगे। यहाँ पर देखिए अगला बोर्ड कौन सा है, बेंगलुरु बोर्ड है। बेंगलुरु बोर्ड में क्या है आपको देखिएगा, वही सेम फर्स्ट स्टेज के मार्क्स और शॉर्ट लिस्ट हुए हैं स्टेज सेकंड के लिए। यहाँ पर भी लोको पायलट का एक ही पोस्ट था, मैकेनिकल का, इलेक्ट्रिकल लोको पायलट यहाँ पर भी नहीं था। और देखिए नंबर यहाँ पर भी माय डियर 45.46 गया था अनरिजर्व का, यानी पिचहत्तर में से आपको 46 नंबर लाने पड़ेंगे तब यहाँ पर आप अनरिजर्व को फाइट कर पाओगे। 30 नंबर तो एससी की मेरिट चली गई यहाँ पर, एसटी वाले बच्चों के लिए वही 25 नंबर गया, लगभग 33% के आसपास नंबर हुआ यहाँ पर। अगर ओबीसी की यहाँ पर बात की जाए तो 38, जो कि हम कह सकते हैं कि लगभग कितना होगा, 55% के आसपास नंबर होगा, ठीक है। तो ये था बेंगलुरु बोर्ड का। आप अपने बोर्ड का जो बोर्ड आपने अप्लाई किया है चाहे तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए बेंगलुरु बोर्ड के बाद में है चेन्नई बोर्ड, और चेन्नई में असिस्टेंट लोको पायलट के दोनों थे, ठीक है, मैकेनिकल भी था इलेक्ट्रिकल भी था, ठीक है। और यहाँ पर जो डिवीज़न में डिवाइड किया वो देखो, 40 नंबर अनरिजर्व का इलेक्ट्रिकल का, और बावन नंबर, देखिए ये तो और भी ऊपर चला गया, पिचहत्तर में से बावन नंबर लाने वाले बच्चे यहाँ क्वालिफाई कर पाए हैं मैकेनिकल में, क्योंकि देखो मैकेनिकल में ना आईटीआई वाले भी पूरा कंपटीशन देते हैं आपको, राइट। और एससी की इलेक्ट्रिकल में 33 नंबर के आसपास गई, लेकिन यहाँ पर देखो नॉट एलिजिबल कैंडिडेट लिखा, क्योंकि एससी के जितने भी बच्चे थे वो सारे के सारे यहाँ फाइट कर गए, ठीक है। वो बाद में नीचे शिफ्ट हो जाते हैं, वो अलग बात है। एसटी में भी यही हुआ और ओबीसी में तीस तीस नंबर यहाँ पर मेरिट दोनों की, है ना। अब मैं नंबर बोल रहा हूँ, नॉर्मलाइजेशन के बाद के नंबर है, पिचहत्तर में से आप कितने नंबर लेकर आए उसका है। देखिए आरआरबी अजमेर राजस्थान वालों, ये लो आपके लिए भाई, Assistant loco pilot, assistant loco pilot, electrical mechanical दोनों थे यहाँ पर। देखिए जी ये होते हैं हाल। इलेक्ट्रिकल का अजमेर का इकसठ नंबर, ये तो रिकॉर्ड ही हो गया, इसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट कर ही लेते हैं, क्योंकि अगर पंद्रह गुना की ये मेरिट है तो आप सोचिए कि फाइनल मेरिट कितनी होगी, राइट। 81.33%, ओहो, यानी बयासी परसेंट मेरिट गई है सीबीटी वन की, जब वहाँ पर आपको पंद्रह गुना बच्चे देखने को मिल रहे हैं। आप सोचिए किस लेवल का कंपटीशन अजमेर में लड़ा जा रहा है, राइट। अजमेर देखो लोको पायलट के लिए बहुत बच्चे जाते हैं भाई राजस्थान में, तो तिरेपन रहा मैकेनिकल के लिए उनचास नंबर और सैंतीस नंबर, यानी पचास और अड़तीस नंबर बोल सकते हो आप, अड़तीस एससी कैटेगरी के लिए। एसटी वालों के लिए छियालीस, अब देखो एसटी के छियालीस नंबर बहुत मायने रखता है, बहुत मायने रखता है मेरिट। ओबीसी के लिए लगभग छप्पन नंबर। ये था एएलपी इलेक्ट्रिकल अजमेर बोर्ड का। और अजमेर बोर्ड के बाद अगर हम बात करें पटना की, तो पटना में भी असिस्टेंट लोको पायलट इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों थे। और अगर इनकी मेरिट की बात की जाए तो ठीक ठाक है। अनरिजर्व के चालीस नंबर इलेक्ट्रिकल वाला और अड़तालीस परसेंट जो है वो यहाँ पर मेरिट आपकी है मैकेनिकल वालों की। दरअसल पिछली बार ये भी था कि टेक्नीशियन जो भर्ती थी उसके लिए भी थे बच्चे, तो एक्चुअल में नंबर ऑफ वो ही है ना, सीट के हिसाब से बात करें तो पहले ज़्यादा बच्चे कंपटीशन में वैसे भी थे कि टेक्नीशियन और उसके, क्योंकि सीबीटी वन जो होता है ना वो दोनों के लिए कॉमन होता है, ठीक है, कॉमन मेरिट बनती है उसकी, वो बाद में जो होता है वो देखा जाता है, पहले तो प्रेफरेंस के हिसाब से ही बच्चे बुलाए जाते हैं। एससी की तीस परसेंट, तीस, सॉरी, तीस तीस नंबर पिचहत्तर में से, पटना की बात कर रहा हूँ मैं, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल दोनों में। वहीं एसटी में पच्चीस और छब्बीस नंबर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सेवेंटी फाइव में से, तो तैंतीस परसेंट नंबर का लगभग यहाँ पर काम हो गया था। ओबीसी का यहाँ पर तीस और यहाँ पर चालीस नंबर, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में देखो दस नंबर का फर्क आ गया, ठीक है ना। कहाँ की बात हो रही है? आरआरबी पटना स्टेज वन सीबीटी जो स्टेज सेकंड के लिए क्वालिफाई किए थे। गोरखपुर की बात करेंगे, गोरखपुर में असिस्टेंट लोको पायलट एक ही था, मैकेनिकल वाला इलेक्ट्रिकल वाला नहीं था। अनरिजर्व की चालीस नंबर गई है, एससी यहाँ पर तीस नंबर वाले बच्चे का सिलेक्शन हुआ था, है ना। एक एक करके मैं बता देता हूँ आपको। एसटी पच्चीस नंबर और ओबीसी तीस नंबर वाले बच्चे का यहाँ पर जो है वो सिलेक्शन हुआ था पिचहत्तर में से, यानी स्टेज सेकंड के लिए वो बच्चा क्वालिफाई कर गया था। भोपाल के लिए बात करें, यानी मध्य प्रदेश वाले बच्चे अगर देखें तो यहाँ पर भी एएलपी इलेक्ट्रिकल का ही था, मैकेनिकल का एएलपी यहाँ पर नहीं था।
अनरिजर्व कैटेगरी में लगभग 54 नंबर लाने वाले बच्चे को स्टेज सेकंड के लिए क्वालिफाई माना था और 41 नंबर लाने वाला एससी का बच्चा स्टेज सेकंड के लिए क्वालिफाई कर गया था। एसटी वाले बच्चे को सॉरी 33 नंबर लाने पड़े थे 75 में से, और ओबीसी वाले को लाने पड़े थे यहाँ पर 56, 46 सॉरी 46 नंबर उसे लाने पड़े थे स्टेज वन को क्वालिफाई करने के लिए। तो मेरिट और मेहनत पूरा समय देना है, बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी है। स्टेटस वाली जॉब है, देखो एएलपी अपने आप में एक बहुत बड़ी जॉब है। इलाहाबाद की अगर बात करें तो अब की बार ये आपको बोर्ड ही देखने को नहीं मिला क्योंकि अब इसका नाम प्रयागराज हो गया है, राइट। तो यूपी वाले बच्चे देखो भाई, जिनके प्रयागराज यानी इलाहाबाद लगता है, तो यहाँ पर एएलपी दोनों थे, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल। और मेरिट देखिए my dear, unreserved की इक्यावन नंबर और लगभग 43 नंबर मैकेनिकल का, सैंतीस नंबर एससी, लगभग 31 नंबर एससी मैकेनिकल का, ये इलेक्ट्रिकल का, ये मैकेनिकल का। एसटी वाले बच्चे 27 और 25 नंबर पर सेलेक्ट हो गए थे, लेकिन ओबीसी वाले फिर वहीं इलेक्ट्रिकल में 42 नंबर और 35 नंबर चाहिए थे ओबीसी मैकेनिकल वाले को, ठीक है। तो बस इतना ही है, नहीं सॉरी एक और है, बिलासपुर भी है। देखो बिलासपुर में एएलपी दोनों थी, जहां इस बार मैक्सिमम सीट है ना, हाईएस्ट सीटें उसी में है। तो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल यहाँ पर दोनों थी। और बिलासपुर में देखो, अगर मैं आपको चारों एक साथ दिखा दूं थोड़ा सा करके, तो अनरिजर्व के लिए सैंतालीस और बयालीस यहाँ पर, एससी के लिए इकतीस और तीस, एसटी के लिए तीस और पच्चीस और ओबीसी के लिए चालीस नंबर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल का। आपका जो भी बोर्ड है आप इस कट ऑफ को चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं ताकि ज़रूरत पड़े इस बार थोड़ी बहुत कहीं पर तो है ना। चंडीगढ़ की अगर बात करें तो लोको पायलट एक ही था मैकेनिकल वाला, और यहाँ पर मैकेनिकल में अगर देखें तो 50 अनरिजर्व की, 75 में से, फिर रिपीट करता जा रहा हूँ, एससी के लिए 36, एसटी के लिए 25 और 38 ओबीसी के लिए यहाँ पर मेरिट थी चंडीगढ़ वालों के लिए, ठीक है। बस तो फिर इतने ही है my dear. Most most जितने भी आरआरबी है मुझे लगता है सबका नाम इसमें आ गया है। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करेंगे, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइएगा। ये PDF अगर आपको कट ऑफ वाली चाहिए तो हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, टेलीग्राम को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।